चलिए, जीएसटी के मामले में इसको राहुल गांधी गब्बर सिंह टैक्स या फिर ग्रैंड स्टूपिड थॉट कहते हैं। क्या आप मानते हैं कि टैक्स इम्प्लीमेंटेशन में कमियां रह गई इसलिए काफ़ी रोल बैक करना पड़ा? और इस टर्म को आप कैसे कहते हैं, गब्बर सिंह टैक्स जो है, मतलब जबरन कोई टैक्स लगाया जाए?
मुझे लगता है जिसकी जैसी सोच होती है वैसे उसके शब्द होते हैं और इसलिए उसमें मेरा उलझना उचित नहीं होगा। दूसरा विषय है, क्या जीएसटी की प्रक्रिया हिंदुस्तान के सभी राजनीतिक दल सर्वसम्मति से की है कि नहीं की है? प्रणब मुखर्जी जब फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे तब से जीएसटी का सिलसिला चला है और इसलिए जीएसटी सभी राजनीतिक दलों ने देश में एक अच्छी व्यवस्था लाने की सोच का वैसे पनपी हुई व्यवस्था है। दूसरा, पार्लियामेंट में सर्वसम्मति से ये सब पारित हुआ है। तीसरी बात है, क्या जीएसटी आने के पहले देश में टैक्स रेट क्या था? क्या मेरे मीडिया के मित्रों की भी जिम्मेवारी नहीं है कि देश के सामान्य मानव उसको सब पता नहीं होता है, लेकिन हमें बताना भी तो चाहिए। सरकार बार बार बता दी, हमारे देश में 30-40% टैक्स वाली चीज़ें थी, 30-40%, और हिडन टैक्स हुआ करता था, सामान्य मानव को पता ही नहीं चलता था और लोग लेते थे पैसे। बार बार टैक्स लगता था, हर हर मुकाम पर टैक्स लगता था। जीएसटी के कारण ये सिंप्लीफाई हुआ। आज 500 से ज़्यादा चीज़ें जीरो टैक्स में आ गई, जो किसी समय बहुत ऊंचे टैक्स हुआ करते थे। पिछले दिनों हमने जीएसटी बनाने के बाद करीब 1200 साढ़े बारह सौ ऐसी चीज़ें जो जीवन, सामान्य जीवन की ज़रूरत है, कोई 18 परसेंट, कोई 12 परसेंट, कोई 5 परसेंट, कोई जीरो परसेंट, इतना नीचे ले आए। और इसमें भी हमारा मत है कि इस काम को हम लगातार करते रहते हैं, क्योंकि हम फीडबैक लेते हैं, संवाद करते हैं, लेकिन ये निर्णय भारत सरकार नहीं करती है। देश को आपको भी समझाना चाहिए। जीएसटी काउंसिल में निर्णय होते हैं। जीएसटी काउंसिल में एक प्रकार से सभी राज्य सरकारें होती हैं, यूनियन टेरिटरी होती है, उसमें एक भारत सरकार होती है, सबकी इक्वल पोजीशन है वहाँ, कोई ऊपर नहीं कोई नीचे नहीं, सब बराबर के हैं। भारत सरकार भी एक राज्य के बराबर ही है। पुडुचेरी और भारत सरकार दो इक्वल है वहाँ पर। तो इसलिए वहाँ पर कांग्रेस की सरकारें भी हैं, ये सारे निर्णय हुए हैं। पार्लियामेंट में सर्वसम्मति कांग्रेस है, जीएसटी में सर्वसम्मति वहाँ भी कांग्रेस है, जीएसटी के अंदर सर्वसम्मति में कांग्रेस के भी मुख्यमंत्री हैं, वो भी। अब वो अपनी ही पार्टी के लोगों को गाली दे रहे हैं क्या? अपनी ही सरकारों को गाली दे रहे हैं क्या? और इसलिए सिर्फ राजनीतिक हो हल्ला करना ये उचित नहीं है। जहाँ तक जीएसटी एक नई व्यवस्था है, कोई ये दावा नहीं कर सकता है कि भारत जैसे विशाल देश, आपने देखा होगा हर राज्य का जब बजट आता है और टैक्सेस के संबंध में जो बात घोषित होती है, उसके बाद उस राज्य में बहुत हो हल्ला होता है और सरकार राज्य में जो घोषित करती है पाँच छः फिर उसमें ऊपर नीचे करना पड़ता है और जब बजट फाइनल पास होता है तो उसमें वो छुट्टी दे देते हैं। हर राज्य में होता है। मैं भी गुजरात में इतने साल मुख्यमंत्री रहा, मुझे भी करना पड़ता था, हर बजट में करना पड़ता था, क्योंकि पहले हम सोचते हैं कि भाई इसका ये परिणाम होगा, लेकिन बाद में ध्यान में आता है नहीं इसका तो ये साइड इफेक्ट ये होगा, तो हमें बदलना पड़ता था। अब देश के सभी राज्यों में जिस विषय को लेकर के हो हल्ला होता था, उनके उनके बजट में होता था, वो जीएसटी के कारण सब एक जगह पे होता है, इसलिए बड़ा लगता है, बड़ा लगता है। लेकिन मिल बैठ करके इसको ठीक करने का प्रयास किया जाता है। दूसरा, इतनी बड़ा परिवर्तन लाते हैं, टेक्नोलॉजी ड्रिवन है, तो बहुत से छोटे व्यापारियों को थोड़ा अनकंफर्ट हुआ है, और ये तो हम भी मानते हैं कि थोड़ा तो अनकंफर्ट हुआ है, लेकिन सरकार की जिम्मेवारी क्या है कि संवेदनशीलता के साथ उनको समझे, उसकी समस्या का समाधान करे। तो ऐसी जितनी बातें हमारे सामने आती हैं हम जीएसटी काउंसिल में रखते हैं। जीएसटी काउंसिल उसका सरलीकरण में हम मिल बैठ करके आगे बढ़ते हैं। अभी हमने दो महत्वपूर्ण फैसले करना हम चाहते थे कि एक जो 20 लाख रुपये तक की जिम्मेवारी हमारे व्यापारियों को है, उसकी सीमा सीमा हम 75 लाख कर करके उनको मुक्ति देना चाहते थे, लेकिन इस जीएसटी काउंसिल में हम नहीं कर पाए। कुछ कुछ रिजर्वेशन थे कुछ स्टेट के, तो आखिर के एक कमेटी बनानी पड़ी। कमेटी का निर्णय आ जाएगा तो मैं मानता हूँ एक बहुत बड़ा काम हमारे लोगों का हो जाएगा। उसी प्रकार से ये जो अंडर कंस्ट्रक्शन मकानों के लिए टैक्स जीएसटी और फिनिश मकान के लिए जीएसटी, उसमें तो उसमें भी हम जैसे रेस्टोरेंट्स के लिए हमने किया, कुछ नहीं भाई फाइव परसेंट में सब कर देंगे, उस दिशा में हम जाना चाहते थे। उसमें भी कुछ लोगों के रिजर्वेशन थे तो जीएसटी में नहीं कर पाए। अब वो कमेटी को गया है, हम कोशिश करेंगे जितना जल्दी वो भी अगर हो सके कमेटी रिपोर्ट कर दें। तो इसलिए हम लगातार जीएसटी सरल बने, जीएसटी कंज्यूमर के बेनिफिट्स को बेनिफिट को एक प्रकार से सुरक्षित रखे, उस दिशा में चलते चले जा रहे हैं। इतने कम समय में, इतने बड़े देश में, इतनी विविधताओं के बीच ये अचीवमेंट जो हुआ है वो छोटा नहीं है। फिर भी हम मान के चलते हैं कि हर चीज़ इतने बड़े देश में सुधरने के लिए संभावना होती है। हम लगातार बदलाव कर रहे हैं, लगातार नई नई चीज़ें ठीक कर रहे हैं।